सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। सो यहाँ पर jkbopee की तरफ से एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, एडमिशन नोटिफिकेशन है। यहाँ पर आप देख सकते हो msc nursing course के लिए सेशन 2022। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अगर आप लोगों ने bscnursing कंप्लीट की है तो आप यहाँ पर msc nursing कर सकते हो। jkbopee की तरफ से एडमिशन नोटिफिकेशन है। या अगर आपके कोई एल्डर्स हैं जिन्होंने bscnursing की है, अब msc nursing करना चाहते हैं तो उसके रिलेटेड इंपॉर्टेंट नोट्स हैं। तो jkbopee की तरफ से एडमिशन नोटिफिकेशन है फॉर msc nursing. Eligibility की बात करेंगे, कौन से बच्चे यहाँ पर एलिजिबल हैं। ऑब्वियसली msc nursing के लिए आपके पास bscnursing होनी चाहिए या post basic bscnursing या बीएससी ऑनर्स नर्सिंग। सो एक ही बात है, अगर आप लोगों ने bscnursing की है और bscnursing जो 4 साल में कंप्लीट होती हैं, अगर आपके 55% हैं तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे। और अगर आप यूटी जम्मू एंड कश्मीर से बिलोंग करते हो या यूनियन टेरिटरी लद्दाख से, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे। एक साल की एक्सपीरियंस होनी चाहिए bscnursing के बाद आपके पास एक साल की एक्सपीरियंस होनी चाहिए, या post basic bscnursing के बाद आपके पास एक साल की एक्सपीरियंस होनी चाहिए, तब आप यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे। सीट मैट्रिक्स यहाँ पर आप देख सकते हो। So as compare to bscnursing, msc nursing में बहुत कम सीट्स हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो 5 ब्रांचेस हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो, खुद चेक कर सकते हो। सो bscnursing यानी bachelors in nursing, msc nursing यानी मास्टर्स इन नर्सिंग। तो मास्टर्स आपको पता है कि फिर किसी एक सब्जेक्ट में करते हैं, किसी एक ब्रांच में करते हैं। सो कि यहाँ पर आप ये देख सकते हो। सो यहाँ पर इंस्टीट्यूट्स आप देख सकते हो, कॉलेजेस आप देख सकते हो। Mother Meharban institute of nursing Srinagar यानी आपका सिक्किम है, इसमें 25 सीट्स हैं। उसके बाद बीबी हलीमा कॉलेज नर्सिंग श्रीनगर, इसमें 10 सीट्स हैं। बी एन कॉलेज जम्मू, इसमें 25 है। Rajiv Gandhi college of nursing Jammu, इसमें 25 है। स्टीफन कॉलेज ऑफ नर्सिंग, इसमें 50 सीट्स हैं msc nursing के लिए। यहाँ पर आप ये देख सकते हो कि किस ब्रांच में आप कर सकते हो। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करें, यहाँ पर आप देख सकते हो 9 अगस्त से लेकर 26 अगस्त तक यहाँ पर आप अप्लाई कर पाओगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ऑफलाइन आपको अप्लाई करना है, bopee ऑफिस जाकर फिजिकली ऑफलाइन आपको जाना है bopee ऑफिस श्रीनगर या जम्मू। सो और अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो सर्टिफिकेट्स हैं वो साथ लेकर। सो डेट याद रखो 9 अगस्त से लेकर 26 अगस्त तक। सो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट होनी चाहिए, आपके पास bscnursing या बीएससी ऑनर्स नर्सिंग या post basic bscnursing का मार्क्स कार्ड होना चाहिए, 10th class की डीओबी आपके पास होनी चाहिए या डिप्लोमा या 10th का मार्कशीट। उसके बाद एक्सपीरियंस, जो 1 ईयर एक्सपीरियंस है, वर्क सर्टिफिकेट आपके पास होनी चाहिए, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपके पास होनी चाहिए। अगर आपकी कोई रिजर्व कैटेगरी है तो रिजर्व कैटेगरी सर्टिफिकेट। फ़ी की अगर हम बात करें 1500 रुपये यहाँ पर फ़ी हैं, जो कि आपको ऑफलाइन वहाँ पर पीओएस मशीन वहाँ पर अवेलेबल होगी, वहाँ पर आपको पे करना है 1500 फॉर एप्लीकेशन फॉर्म।
मोड ऑफ सिलेक्शन की अगर हम बात करें, सिलेक्शन किस बेसिस पे होगी, तो यहाँ पर कोई एंट्रेंस नहीं है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो on the base of percentage of final marks scored by the candidate. So जो बीएससी नर्सिंग का फाइनल ईयर मार्क्स कार्ड आपके पास होगा उसी के बेसिस के परसेंटेज पे आपको यहाँ पर एडमिशन मिलेगा, तो कोई एंट्रेंस यहाँ पर नहीं है। सो, ये रहा आपका ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो आपको ऑफलाइन फिजिकली सबमिट करना है bopee ऑफिस श्रीनगर और जम्मू जाके। तो यहाँ पर आप देख सकते हो किस कोर्स में आपने अप्लाई करना है, क्या नाम है, father's name, DOB, category, UT Jammu and Kashmir या यूटी लद्दाख, जहाँ से भी आप बिलोंग करते हो, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, उसके बाद यहाँ पर मार्क्स यानी एकेडमिक डिटेल्स, यहाँ पर फोटोग्राफ और यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायर्ड है उसके लिए भी यहाँ पर स्पेस दी गई है। सो, यही था आज की वीडियो में। आई होप कि आपको ये सब डिटेल्स समझ आई होगी कैसे क्या करना है। सो, सब कुछ हमने कवर किया है इस वीडियो में, सब कुछ हमने डिस्कस किया है, application form, fee, application form, date, last date, colleges, intake capacity, total seats, mode of selection क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो सब कुछ आप लोगों ने यहाँ पर देखा।